कि इस सीजन को देखने के बाद मुझे इस मुहावर पर शक्सा होने लगा है दस घंटे के इंवेस्मेंट के बाद मैं इस नतीजे पहुंची हूँ कि इस सीजन का प्योर मकसद है स्टोरी बिल्ड करना तो अगर आप थोड़े कम पेशन्स वाले इंसान है तो ये सीजन आपको बोरिंग लग सकता है हुआ क्या है कि सीजन वन और सीजन टू के जो साइड केरेक्टर्स थे उनको इस बार डेरेक्टर ने भर भर के स्क्रीन टाइम दिया है मुन्ना और कालीन भाया के फैंस को अपने दिल में थोड़ी सी जगर गुड़ू, शरद और गोलू के लिए बनानी पड़े और इनका मोनोलोग जो है वो खतम होने का नाम ही नहीं लेता है तो इसको देखके आप भी कहेंगे बंद करो हाथ जोड़के मैं शेर, चीता, घोड़ा, सब बोल जाओ, इस बार हर कैरेक्टर ने गरिगर की तरह रहन बदला है जब भी कोई कैरेक्टर बोलता है न, बैठक बुलवा ले, ये आपके दिमा में जरूर आएगा किजिए मीटिंग, मीटिंग, खेलिए मीटिंग, मीटिंग कुछ कैरेक्टर पे, कुछ चीजें बिल्कुल आउट ओफ प्लेस लगती है जैसे कि जब ग्रे मंत्री जो दिखाया है, जब वो गाली को लॉज करता है बिल्कुल सूट नी करता, गोलू सूर्ती खा रही है, बिल्कुल सूट नी करता मतलब इस क्रीम पे कुछ भी ना करे न, तब भी देखके बड़ा मज़ा आता है वहीं पर कुछ आक्टर जैसे कि गुड़ो, गोलू, मादु नीजो की कारतेकारें की फीमेल वर्जन लगती है इनको देखके मजा नहीं आ रहा है मतलब गोर दिखाने के चक्कर में डेरेक्टर ने किसी भी भोले वाले केरेक्टर की बली जड़ा दी है इस बार दूद में सोडा जैसे, शायरी में गाली गलोच वैसे, इस वेर्ड कॉम्बिनेशन को देखने के बाद आप तालिया ज़रूर बजाओगे पीना का बेटा किस ट्रिपार्टी की बीज है, इसका हिंड भी आपको इस सीजन में मिल जाएगा पॉलिटिक्स का सॉलिट टड़का दिया है इस बार, जिसको समझनी ले थुरू सा दिमाग लगाना पुर्वांचल की गद्डी पे उसी का बाहुबल होगा जो शत्रंज के खेल में महरत हासिल करेगा क्लाइमेक्स दिखने के बाद जो आपको जटका लगेगा और आप सारे सीजन, पुराने सीजन को रिक्याब पर करके देखोगे और आप सोचोगी यह हुआ, कब, यह कैसे हुआ, यह क्यों हुआ सीजन थ्री जितने सवाल शोड़के जा रहा है उसका जवाब हमें सीजन फोर में ही मिलेगा सीजन थ्री ही खतम होने के बाद आप इन मैडम को ज़रूर गूगल करोगे, इसकी गैरंटी मैं देती हूँ इस सीजन को रेटिंग मैं दोंगी पांच में से चार स्चार